हेलो दोस्तों, welcome to Read to Succeed. तो UPSC की तरफ से जो है cms का Notification आउट हो चुका है, यानी Combined Medical Services जो हैं उसके लिए UPSC ने जो है Notification जारी कर दिया है। तो हम इसकी जो है पूरी डिटेल्स देखेंगे, क्या एज लिमिट रहेगी, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, Salary और Syllabus क्या रहने वाला है। तो हम जो है पूरी बात करेंगे वीडियो में। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको बता दें, हमारे चैनल पे इसी प्रकार की गवर्नमेंट एग्जाम्स की जो अपडेट आती है और जो भी नई वैकेंसी आती हैं तो उनसे रिलेटेड फुल डिटेल्स के साथ वीडियो अपलोड कर दी जाती है। तो आप हमारे चैनल पर बने रहिए और जो है वीडियो को ज़रूर देखिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो जो है cms Notification की जो डेट है वह 7 जुलाई 2021 है, यानी आज इसकी जो Notification निकाले निकाला गया है। और इसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट है वह 7 जुलाई, यानी आज से इसके फॉर्म जो है स्टार्ट ऑनलाइन स्टार्ट हो चुके हैं। बात करें रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट की, तो इसकी जो रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट वह रहने वाली है वह 27 जुलाई रहने वाली है। बात करें upsc cms exam date के बारे में, तो 21 नवंबर 2021 इसकी जो है एग्ज़ाम डेट है। तो आप अगर जो इसके लिए एलिजिबल हैं तो आप जो है तैयारी शुरू कर दीजिए। इसका जो है एग्ज़ाम बहुत ही जल्दी होने वाला है। बात करें upsc cms admit card के बारे में, तो एक्सपेक्टेड इन अक्टूबर 2021, यानी अक्टूबर में जो है शायद इसका जो है एडमिट कार्ड आ जाएगा। वैसे तो UPSC exam के 15 दिन पहले एडमिट कार्ड देती है, तो आप अगर जो इसका एग्ज़ाम लगभग एडमिट कार्ड आ जाएगा आपका 7 या 8 तारीख तक, जो है 7 या 8 नवंबर को आपका एग्ज़ाम डेट मतलब एडमिट कार्ड दे दिया जाएगा। इसके आगे हम बात कर लेते हैं जो है इसमें जो है दो कैटेगरी में वैकेंसी निकाली गई है। तो पहली कैटेगरी है आपकी junior scale post in Central Health Services, इसके लिए तीन सौ उनचास पोस्ट टोटल निकाली गई हैं। और जो कैटेगरी सेकंड की है, इसमें जो है assistant divisional Medical Officer in the Railways, इसके लिए 300 वैकेंसी हैं। General duty Medical Officer in New Delhi Municipal Council, तो इसके लिए 5 वैकेंसी निकाली गई हैं। और बात करें जनरल ड्यूटी Medical Officer जो ग्रेड सेकेंड होता है in East Delhi Municipal Corporation, North Delhi Municipal Corporation and South Delhi Municipal Corporation, इसके लिए एक सौ चौरासी वैकेंसी टोटल निकाली गई हैं। इसके आगे हम बात कर लेते हैं जो है सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो इसमें जो है दो स्टेजेस में आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहता है। आपका पहले कंप्यूटर बेस्ड यानी सीबीटी एग्ज़ाम होता है 500 नंबर का, और interview होता है आपका 100 नंबर का। चलिए इसके आगे हम बात कर लेते हैं जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो सबसे पहले देखते हैं इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी क्या होनी चाहिए। तो the candidate should be passed in the written and practical parts of the final M B B S exam, यानी आपको जो है M B B S जो है आपका फाइनल होना चाहिए। A candidate who pass has appeared और has yet to appear the at the final year M B B S examination may also apply, यानी अगर जो आप M B B S के फाइनल ईयर में हैं, पढ़ रहे हैं, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो है अगर जो आपके पास M B B S degree है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी पोस्ट है ये। और बात करें जो है आगे इसकी एज लिमिट के बारे में, तो इसमें जो है एज लिमिट आपकी बत्तीस साल से आपकी एज लिमिट जो है नीचे, मतलब बत्तीस साल के अंदर ही होनी चाहिए। चलिए इसके आगे हम बात कर लेते हैं जो है UPSC cms का जो एग्ज़ाम Pattern रहता है उसके बारे में। तो यह जो है ऑब्जेक्टिव टाइप एग्ज़ाम रहता है। और बात करें इसमें जो है दो पेपर होते हैं। तो पहला पेपर आपका रहता है जनरल मेडिसिन एंड पेडियाट्रिशन, इसमें पेडियाट्रिक्स। तो जो इसमें जो है एक सौ बीस क्वेश्चन दिए जाते हैं। तो ninety six from general medicine and twenty four from paediatrics, यानी आपके एक सौ बीस टोटल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और बात करें नंबर की तो जो है ढाई सौ नंबर इसके लिए दिए जाते हैं और दो घंटे का समय इसके लिए दिया जाता है। इसके आगे हम बात करें पेपर सेकेंड के बारे में, तो इसमें जो है सर्जरी और गायनोलॉजी और आपका obstetrics and preventive and social medicine से जो है एक सौ बीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चालीस क्वेश्चन हर एक पार्ट से पूछे जाते हैं और ये ढाई सौ नंबर का पेपर रहता है और आपका दो घंटे का समय दिया जाता है। तो बात करें तो टोटल जो है आपके दो सौ चालीस क्वेश्चन रहते हैं और टोटल 500 नंबर का आपका पेपर रहता है और आपको दो दो घंटे हर पेपर के लिए दिए जाते हैं। इसके आगे हम बात करें इसमें जो है निगेटिव मार्किंग भी रहती है। तो निगेटिव मार्किंग इसमें जो रहेगी वह आपकी वन बाई थर्ड रहेगी, यानी अगर जो आपके तीन क्वेश्चन गलत हो जाते हैं तो आपका जो एक सही उत्तर है वो भी आपका कट जाएगा। बात करें इसमें the question papers test booklets will be set in English only, यानी आपका जो क्वेश्चन पेपर रहता है वो इंग्लिश लैंग्वेज में ही रहेगा, इसमें हिंदी लैंग्वेज में पेपर नहीं बनाया जाएगा। इसके आगे हम बात कर लेते हैं जो है इंटरव्यू के बारे में। तो आप जब जो है क्वालिफाई कर लेते हैं रिटन एग्ज़ाम, तो आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। तो इंटरव्यू में जो है आपकी नेचर ऑफ पर्सनालिटी का पर्सनालिटी देखी जाएगी, आपका जनरल नॉलेज एबिलिटी और जो है क्यूरोसिटी, इंटेलिजेंस और क्रिटिकल पावर्स एंड ऐसे balance of judgement and alertness of mind, ability for social cohesion या, या integrity of character, intuitivity intuitivity and capability for leadership, यानी लीडरशिप की क्या कैपेबिलिटी है आप में वह चेक करी जाएगी। और इसकी जो Salary रहने वाली है वह Salary जो रहेगी आपकी सड़सठ हज़ार सात सौ से इसमें जो है शुरुआत होगी आपकी, जब आपका इसमें प्लेसमेंट हो जाएगा। तो आप Salary भी बहुत ही अच्छी है, तो आप जो है अगर इसके लिए एलिजिबल हैं तो आप इसके लिए ज़रूर अप्लाई करिएगा। चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपको बता दें हमारे चैनल पर इसी प्रकार की वीडियोस देखने के लिए, सही सभी गवर्नमेंट एग्जाम्स की न्यूज़ समय पर पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.